भगवान पर विश्वास बिलकुल उस बच्चे की तरह करो, जिसको हवा में उच्छालो तो वो हसता है, डरता नहीं, क्योंकि वो जानता है कि आप उसे गिरने नहीं दोगे, सेवा सबकी कीजिए, मगर आशा किसी से मत रखिए, क्योंकि सेवा का सही मूल लिय, भगवान ही दे सकता है, इंसान नहीं, नियत साफ हो तो एक लोटा जल भी कबूल है, वरना दिखावे का तो छपन भोग भी फिजूल है, तेरे सिवा कहां मिलता है कोई समझने वाला, जो भी मिलता है, बस समझा कर चला जाता है, हमेशा सपना बड़े से बड़ा देखो, चांद नहीं मिला तो क्या हुआ, आसमान तक तो पहुँचेंगे, भगवान के फैसले पर कभी शक मत करना, अगर सजा मिल रही है तो, कोई गलती भी अवश्य हुई होगी, अगर आप सही हो, तो कुछ भी सही साबित करने की कोशिश मत करो, बस सही भने रहो, गवाही खुद वक्त दे जितना इंतिजार वो आप से करवा रहा है न, समय आने पर वो इतना देगा, कि संभाल भी नहीं पाओगे, मित्रता आवश्यक है, संबंद भी आवश्यक है, परन्तो जीवन की हर कठिन परिस्थिती, ये दर्शाती है, कि अकेले रहने की कला आना भी आवश्यक है, हम बड कौन क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, क्यों कर रहा है, इन सबसे आप जितना दूर रहेंगे, उतना ही खुश रहेंगे, नकरात्मक विचारों का आना तय है, परन्तो ये आप पर निर्भर करता है, कि आप उन्हें कितना महत्व देते हैं, इश्वर हमें कभी सजा नहीं दे हमारे कर्म ही हमें सजा देते हैं इसलिए कर्म हमेशा सोच समझ कर कीजिए संबंध तो श्री कृष्ण और सुधामा जैसा होना चाहिए एक जो कुछ मांगता नहीं और दूसरा जो सब कुछ दे कर भी कुछ जताता नहीं मुश्किल वक्त हमारे लिए आईने की तरह होता है जो हमें हमारी क्षमताओं का सही आभास कराता है चाहे कितना भी बदल जाए जमाने का चलन मैंने कभी जूट से सच्चाई को हारते हुए नहीं देखा है जब भक्ती और विश्वास अधिक हो जाते हैं तब चमतकार स्वयम होने लगते हैं उस मनुश्य की ताकत का कोई मुकाबला नहीं कर सकता जिसके पास सब्र की ताकत है प्रार्थना ऐसी करनी चाहिए जैसे कि सब कुछ भगवान पर ही निर्भर है और काम ऐसे करना चाहिए जैसे कि सब कुछ हम पर ही निर्भर है बात संसकार और आदर की होती है वरना जो इनसान सुन सकता है वो सुना भी सकता है सत्य कभी दावा नहीं करता कि मैं सत्य हूँ लेकिन जूट हमेशा दावा करता है कि सिर्फ मैं ही सत्य हूँ निसंदे चंचल मन को वश में करना अत्यंत कठिन है किन्तु उप्यूक्त अभ्यास तथा विरक्ति द्वारा ही ऐसा करपाना संभाव है जैसे तेल समाप्त हो जाने पर दीपक बुझ जाता है उसी प्रकार कर्म के क्षिण हो जाने पर भाग्य भी नश्ट हो जाता है केवल जीतने वाला ही नहीं बलकि कहां पर हारना है ये जानने वाला भी श्रेष्ट होता है मन से जादा उपजाओ जगा कोई नहीं है क्योंकि वहाँ जो कुछ भी बोया जाए बढ़ता जरूर है चाहे वो विचार हो, नफरत हो या फिर प्यार हो श्री कृष्ण कहते हैं हे पार्थ जो मनुष्य करमेंद्रियों को वश्मे तो करता है किन्तु उसका मन इंद्रिये विश्यों का चिंतन करता रहता है वो निश्चित रूप से स्वयम को धोखा देता है और मिध्याचारी कहलाता है अनुमान मन की कलपना है और अनुभव जिन्दगी का सबक है सच्ची खुशी तभी होती है जब आपकी सोच, कथन और कर्म में समानता हो निसन देह, किसी भी देहधारी प्राणी के लिए समस्त कर्मों का परित्याग करपाना संभाव है लेकिन जो कर्म फल का परित्याग करता है वो वास्तव में त्यागी कहलाता है अपनी पीडा के लिए संसार को दोश मत दो अपने मन को समझाओ तुम्हारे मन का परिवर्तन ही तुम्हारे दुखों का आंत है जो होने वाला है, वो होकर ही रहता है और जो नहीं होने वाला, वो कभी नहीं होता ऐसा निश्चय जिनकी बुद्धी में होता है उन्हें चिंता कभी नहीं सताती किसी को हराना एहंकार है लेकिन खुद को उससे बहतर बनाना संसकार है कठिन परिस्थितियां व्यक्ति के जीवन का अभिन अंग है इसलिए परिस्थितियां व्यक्ति के नियंतरण में हो ही नहीं सकती महत्वपूर्ण ये है कि व्यक्ति किस तरह से अपने विवेक से उस समय का हल खोचता है श्रद्धा का मतलब है आत्मविश्वास और आत्मविश्वास का मतलब है भगवान में विश्वास इस संसार में देखने के लिए बहुत सारे खुबसूरत इस्थान है, पर सबसे खुबसूरत जगा है, बंद आखों से अपने भीतर देखना, शब्दों के दांत नहीं होते हैं, परंतु शब्द जब काटते हैं, तो दर्द बहुत होता है, और कभी-कभी घाओ इतने गहरे ह हो जाते हैं, कि जीवन समाप्त हो जाता है, परंतु घाओ नहीं भरते, सोयम पर विजय प्राप्त करना, दूसरों पर विजय प्राप्त करने से बड़ा काम है, घलतियां, विफलता, अपमान, निराशा और असुईक्रती, ये सभी उन्नती और विकास का ही एक हिस्सा है, क परेशानी आये तो एमानदार रहें, धन आजाये तो सरल रहें, अधिकार मिलने पर विनम्र रहें, और क्रोधाने पर शांत रहें, यही जीवन का प्रबंधन कहलाता है, इस दुनिया में कोई किसी का हमदर्द नहीं होता, लाश को शम्शान में रखकर अपने लोग ही चोड़ दो किस्मत की लकीरों पर यकीन करना, जब लोग बदल सकते हैं, तो किस्मत क्या चीज है, काम्याब लोग अपने फैसले से दुनिया बदल देते हैं, और नाकाम्याब लोग दुनिया के डर से अपने फैसले बदल लेते हैं, यदि मनुष्य सीखना चाहे, तो उस उसकी प्रत्येक भूल उसे कुछ न कुछ अवश्य सिखा देती है। यदि आप धर्म करोगे तो आपको भगवान से मांगना पड़ेगा। लेकिन यदि आप कर्म करोगे तो भगवान को आपको देना पड़ेगा। जरूरत से जादा अच्छे बनोगे तो जरूरत से जादा इस्तिमाल किये जाओगे संसार में शरीफ बनने से काम नहीं चलता जितना दबोगे लोग उतना ही दबाते हैं कभी-कभी रिष्टों की कीमत वो लोग समझा देते हैं जिनसे हमारा कोई रिष्टा तक नहीं होता भलाई करते रहिए पानी की तरह बुराई खुद ही किनारे लग जाएगी कच्रे की तरह जब इनसान की जरूरत बदल जाती है तब उसका आपसे बात करने का तरीका भी बदल जाता है अपना दर्द सबको ना बताएं क्योंकि सबके घर मरहम नहीं होता मगर नमक हर एक के घर में होता है सफल रिष्टों के यही उसूल है बातें भूलिये जो फिजूल है वक्त गूंगा नहीं बस मौन है वो आने पर बता देगा कि किसका कौन है बहुत कमिया निकालते हैं हम दूसरों में अक्सर आओ एक मुलाकात जरा आईने से भी कर ले किसी को लात मारने से पहले हम खुद कहां खड़े हैं इसका पता होना चाहिए अदब सीखना है तो कलम से सीखो जब भी चलती है सिर जुका कर चलती है किसी भी एक भूल पर नाराज होने से पहले अपनी दस भूलों को भी गिन लेना चाहिए धनवान बनने के लिए एक एक कण का संग्रह करना पड़ता है और गुणवान बनने के लिए एक एक शन का सदूपियोग करना पड़ता है ना किसी के अभाव में जियो बचा लिया करो, कभी मान जाया करो, और कभी मना लिया करो, सिर पर चड़ कर बोल रहे हैं पॉधे जैसे लोग, पेड़ बने खामोश खड़े हैं, कैसे कैसे लोग? भगवान से ना डरो तो चलेगा लेकिन कर्मों से जरूर डरना क्योंकि किये हुए कर्मों का फल तो भगवान को भी भोगना पड़ता है ये रोटी भी सस्ती नहीं है यारो कोई इसे कमाने को दोड़ता है तो कोई इसे पचाने को अगर आप उसे इंसान को ढूंड रहे हो जो आपकी जिन्दगी बदल सकता है तो एक बार आईने में देख लो क्योंकि खुद से ज़ादा हमें कोई नहीं बदल सकता जो लोग मन में उतरते हैं उन्हें समभाल कर रखिए और जो लोग मन से उतरते हैं उन्हें समभाल कर रही है भरोसा बहुत बड़ी पूंजी है खुद पर रखो तो ताकत और दूसरों पर रखो तो कमजोरी बन जाती है वो इनसान कभी आपकी कदर नहीं करेगा जिसके आगे आप हमेशा जुकेंगे कमजोर व्यक्ति से दुश्मनी जादा खतरनाक होती है क्योंकि वो उस समयवार करता है जिसकी हम कलपना भी नहीं कर सकते